साथियों नमस्कार, Global Gyan चैनल पे आपका स्वागत है। साथियों, BSssc के जितने भी कैंडिडेट हैं, जितने भी उम्मीदवार हैं, उन सभी को 8 फरवरी का काफ़ी बेसब्री से इंतज़ार है कि 8 फरवरी का जो निर्णय आ रहा है वो किसके पक्ष में आ रहा है। निस्संदेह निश्चित रूप से विद्यार्थियों के ही पक्ष में होगा और आज तक का जितना भी रिकॉर्ड रहा है माननीय न्यायालय का, तो मैक्सिमम विद्यार्थियों के ही पक्ष में रहा है, क्योंकि अन्याय नहीं होना चाहिए। New NCL and old, old NCL का जहाँ तक मुद्दा है, तो अभी जो भी एनसीएल वैलिड होगा, अभी के अकॉर्डिंग भी अगर BSssc लेना चाहे, उसको चेक करना चाहे तो चेक करना चाहिए। डायरेक्ट आप 2013 से बिफोर का या 2014 से बिफोर का आप एनसीएल मांग रहे हैं तो ये सरासर गलत है और ये नहीं होना चाहिए। तो निश्चित रूप से हमारे ही पक्ष में होगी। रही बात कि BSssc में जितने भी स्टाफ बैठे हुए हैं, तो एक तरह से अगर आप सोचिएगा कि वो स्टाफ चुन के कैसे जाते हैं, कहाँ से जाते हैं चुन के, हम लोग से ही चुन के जाते हैं। तो उन्हें सिर्फ सैलरी चाहिए, बस उनको वो काम करे ना करे इसे कोई लेना देना नहीं है, उनको मंथली सैलरी चाहिए और अगर सैलरी नहीं देंगे तो वो धर, धरना पे बैठ जाएंगे। देखिए, लोगों का मानसिकता क्या है, मुझे ऐसा प्रतीत होता है कि बिहार में ऐसा ही मानसिकता है कि मान लीजिए हम BSssc कमीशन के मेंबर हैं तो मेरा ही बच्चे, मे, मेरे बच्चे अच्छे स्कूलों में पढ़े, देश विदेशों में पढ़े, क्योंकि हम तो बिहार को लूट रहे हैं, हम अच्छे से काम नहीं कर रहे हैं। अब जो छोटे तबके के लोग हैं जो मजदूरी करके और उनके माता-पिता कितना मुश्किल से उन्हें शहर भेजता है कि मेरा बेटा अध्ययन करके और ज्वाइनिंग करेगा, तो जो BSssc कमीशन के लोग हैं वो सोचते ही नहीं हैं। उनको सिर्फ और सिर्फ अपना घर चाहिए, अपना परिवार चाहिए कि मेरा बच्चे इस अच्छी जगहों पे जाए। अच्छी जगहों पे जाने के लिए उन्हें घूस चाहिए, घूस दे देकर लंदन ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में वो पढ़ाएंगे बच्चों को, वो कैलिफोर्निया भेजेंगे अपने बच्चों को। लेकिन जो मजदूर का बच्चा है वह 8 साल से न्याय की भीख मांग रहा है, उन्हें न्याय चाहिए। और लोग कहते हैं कि हम इक्कीसवीं सदी में जीते हैं, लेकिन इस मुद्दे पे कोई नहीं बात करता है। क्यों? बहुत बहुत ज़्यादा तकलीफ़ होता है, कितना ज़्यादा बात को उठाया जाए, कितना उठाया जाए। एक तो कुछ भी आपका कैलेंडर जारी नहीं होता है, कैलेंडर जारी नहीं होता है, बहुत सारा चीज़ सभी लोगों ने सहा। इतने दिनों के बाद भी आप इस तरीके से काम किए हैं कि पीटी मेंस, आफ्टर पीटी, उसके बाद mains, counselling, everything, each and everything, फिर भी आपका कुछ भी क्लियर नहीं हुआ। लेकिन अब अगर माननीय जितने भी BSssc के सदस्य हैं या सचिव महोदय जी जो पाल जी है, कम से कम अब इस चीज़ को नहीं नहीं देर कर कीजिए, इस चीज़ को समझिए। बिहार की जो बच्चे हैं इसका भविष्य का क्या होगा, कम से कम मजदूरी तो करने दीजिए, ये क्या तरीका है। तो कहीं ना कहीं यह बहुत बड़ा मुद्दा है, लेकिन लोग इसको ले नहीं। अभी बताइए कि जो इंटरमीडिएट का एग्ज़ाम हो रहा था बिहार में, उसका जो इंटरमीडिएट का क्वेश्चन है वो वायरल हो जाता है। एग्ज़ाम कल है, क्वेश्चन वायरल हो गया आज। आखिर ये वायरल कौन करता है, आप बताइए। तो आप ये सोच रहे हैं कि सिर्फ और सिर्फ मेरा बच्चा टॉप करे, और कहीं ना कहीं वो एक मेंबर ही होता है, कहीं ना कहीं उस विभाग से जुड़ा हुआ वो मेंबर ही होता है, जो कहाँ से जाता है, हम लोगों के बीच से जाता है। तो मुझे ऐसा लगता है कि जो बिहार के लोगों का मानसिकता है कि नहीं चलो अगर हम जॉब में हैं तो दूसरा को जॉब में आने ना दे, बस मेरा बच्चे पढ़ते रहे, मैं इस तरह तरीके से काम करता रहूं और बस। तो कैसे बिहार का विकास होगा? आप कहते हैं कि शिक्षा व्यवस्था में केरला नंबर वन पे है, बिहार सबसे नीचे स्तर पे है, कहते हैं तो कहने से कैसे संभव है सारा चीज़? आपको बदलना होगा ना, जो स्टाफ है, जो लोग हैं बिहार के, उनको नंबर वन पे लाना होगा ना। कहते हैं कि नहीं, जो स्वच्छता में बार बार इंदौर और मध्य प्रदेश का ही राज क्यों आ रहा है, हमारा पटना तो आना चाहिए। तो सोचिए ना। तो लोग कहते हैं कि नहीं नहीं नहीं, बिहार के एक दूसरे से डिस्कशन में लगे रहेंगे। यही चीज़ है ना कि मानसिकता जब तक चेंज नहीं होगी लोगों को अन्याय होता ही रहेगा, और तैयार रहिए अन्याय सहने के लिए।